विपक्ष की ओर से modisarkar के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया गया, जिसके बाद लोकसभा में कांग्रेस सांसद गौरव गोगोई के भाषण से चर्चा की शुरुआत हुई। कांग्रेस सांसद ने मणिपुर के साथ कई मुद्दों को लेकर सरकार पर जमकर हमला बोला। इस दौरान गौरव गोगोई ने पीएम मोदी से सीधे तीन सवाल भी पूछे। पहला सवाल ये है कि प्रधानमंत्री मोदी जी मणिपुर क्यों नहीं गए? राहुल गए, इंडिया अलायंस के सांसद गए, गृह मंत्री अमित शाह गए, लेकिन पीएम मोदी का इंतजार मणिपुर अभी भी कर रहा है। दूसरा सवाल, अस्सी दिन क्यों लगे मणिपुर पर पीएम को बोलने में, और जब मोदी बोले तो सिर्फ तीस सेकंड बोले, आज तक संवेदना का कोई शब्द तक व्यक्त नहीं किया। प्रधानमंत्री होने के नाते उनके शब्दों का जो महत्व है वो किसी मंत्री के शब्दों में नहीं है। शांति के कदम की शुरुआत पीएम करे तो वो अच्छा है, मंत्री के कदम में ये ताकत नहीं। तीसरा सवाल, मणिपुर के मुख्यमंत्री एन बीरेन सिंह को बर्खास्त क्यों नहीं किया गया? गुजरात में जब राजनीति करनी थी तो एक बार नहीं दो बार सीएम बदले, उत्तराखंड में तीन बार बदला, त्रिपुरा में बदला। मणिपुर के सीएम को क्या विशेष आशीर्वाद है जो खुद स्वीकार कर रहे हैं कि इंटेलिजेंस फेलियर हुआ? कांग्रेस सांसद को उम्मीद है कि पीएम मोदी उनके सवालों का जवाब चर्चा के अंत में जरूर देंगे।